किसानों की आए बढ़ाने और किसानों को अधिक से अधिक लाब देने के लिए मनोहर सरकार लगादार कारे कर रही है मनोहर सरकार के प्रयासों की वज़े से हर्याना प्रदेश प्राकर्ति के खेती की तरफ बढ़ रहा है प्राकर्थी के खेती की वज़े से आज प्रदेश के किसान अच्छा मुनाफ़ा कमा रही हैं वहीं सरकार विभिन्न कारेक्रमों के जर्ये किसानों को प्राकर्थी के खेती के पृती जागरू को करने का काम कर रही है प्रदेश में बागवानी एमिशन के तहट किसानों को कई तरह की सुविधाएं और स्कीमों का भी लाब दिया जा रहा है बात अगर गुरुग्राम जिले के रहने वाले प्रगतिशील किसान सतीश की की जाए तो सदीश भी बागवानी दिभागयों की मदद से फलों और सब्जियों की खेती कर अच्छा मुनाफ़ा कमा रही है आपको बता दें गुरुग्राम जिले के रहने वाले सतीश एक शहरी के सान है और वो एर्वान्स टेक्नलोजी में विश्वास रखते हैं और पिछले कई सालों से सब्जियों और फलों की खेती करते हैं वो बताते हैं कि बागवानी विभाग के मदद से कैसे उनकी खेती में मुनाफ़ा बढ़ा है प्रगतीशील किसान सतीश का ये कहना है कि खेती में नई टेक्नलोजी का प्रियोग करके तीन से चार गुना तक मुनाफ़ा कमाया जा सकता है सतीश ने निश्चित तोर पर ये साबित किया है कि बागवानी विभाग की मदद से कैसे खेती की नई तकनीकों को अपनाया जा सकता है और पारंपरी के खेती के मुकाबले प्राकर्टी के खेती में तीन से चार गुना ज्यादा मुनाफ़ा कमाया जा सकता है बता दें कि सतीश अब प्राकर्टी के खेती करके लोगों के लिए मिसाल पेश कर रही है देश में खेती किसानी का रखबा बढ़ाने और ज्यादा से ज्यादा लोगों को कृशी से जोड़नी के लिए सरकार काफी प्रयास करती है इसी तरह से कृषिप्रमुक राजियों में गिने जाने वाले हर्याना में सरकार भी किसानों को लगातार खेती के आदुनिक तरीकों से जोड़ कर उन्हें लाब देने का प्रयास कर रही है इसी की बदोलत आज प्रदेश में काफी बड़ी संख्या में किसान इस खेती की ओर अग्रिसर हैं वहीं फरीदाबाद के रहने वाले प्रिगती शील, किसान, सूरज भी अब पारंपरी के खेती को छोड़ कर गोभी, नीमू और आलू की खेती कर रहे हैं किसान सूरज बताते हैं कि बागवानी दुभागय की तरफ से समय समय पर मिले जानकारी की वजह से उन्हें मदद मिली है और सभजी की खेती से उनके खर की आर्थिक समस्याई भी सुलजने लगी है मनोहर सरकार के प्रयासों से ही आज किसान पारंपरिक खेती को छोड़कर प्राकर्टिक खेती की तरफ बढ़ रही है किसान सूरज ने ये बताया कि जब हम धान की खेती करते थे तो साल में एक बार ही पैसा मिल पाता था लेकिन अब प्राकर्टिक खेती की वज़े से उनके पास हर समय पैसा रहता है जिसकी वज़े से किसान आत्म निर्भर भी बन रहे है किसान भाईयों को ये सला देना चाहूंगा कि अपने माल की ग्रेडिंग करके उसको तुड़ाई करके अच्छे से चटाई करके पैक करके जब अच्छी तरह से बेके माल को ऐसे ना लुटाएं कि भरार तोड़ार पहुचा दिया उसमें नुकसान होगा किसान भाई को तो वह चाटके ग्रेडिंग करके माल पहुचा है बजार में जिससे उसे इंकम दुगणी से क्या चोगनी हो जाएगी भाब में जब हम ग्रेडिंग बनाके ले जा हर्याना सरकार के प्रयासों की वजह से अब किसान सूरज खुश है और बागवने विभागयों के देशों का पालन करके सफलता पूर्वक सब्जियों की पैदावार से ज्यादा कमाई भी कर पा रही है जिसके चलते उनके परिवार का स्तर भी सुधरा है और सूरज अब अ हर्याना में प्रिगती शील किसानों की फेरिस्त काफी लंबी है बागवानी शेत्र से चुड़कर आए बढ़ाने वाले किसानों में जीन के किसान भी शामिल है अच्छे लाब को देखते हुए प्रदेश के युवा भी खेती की तरफ आकरशित हो रही है जिसका श्रे प् इकतों का समाधान करने के लिए काफी योजनाओं को अमल मिलाया जा रहा है जीन्द जिले के पालवा गाउं के रहने वाले किसान सुभाश ने प्राकर्तिक खेती कर मिसाल पेश की है ग्रेजुईशन पूरी करने के बाद सुभाश ने अपने पैट्रिक कारे को आगे बढ जाने के बारे में सोचा और साल 2003 में फूड प्रोसेसिंग का एक यूरे रिस्थापित किया बागवानी विभाग का साहरा बिलने के बाद सुभाश निरंतर सफलता की उचाईयां छू रहे हैं सन 2003 में मैंने अपना ये फूड प्रोसेसिंग यूनिट का कारिया शुरू किया जब मैंने शुरुआत की तो मेरे को काफी दिख्तों का सामना करना पड़ा लेकिन इसमें धीरे-धीरे में बागवानी विभाग से जुड़ा और बागवानी विभाग से जुड़ने के आज मैंने अपने गाउं के लगभग 15-20 परिवारों को इसके अंदर रोजगार दिया हुआ है और मैं लगभग 40-50 परकार के आइटम इसके अंदर बनाता हूं। मैं इसके लिए बागवानी विभाग का बहुत बहुत अभारी हूं जिनोंने मेरे जैसे एक तुछ किसान को इतना आगे बढ़ाया इसके लिए मैं बार-बार बागवानी विभाग का धन्यवाद करता हूं। और वो अपने प्रोडेक्ट को अच्छी परकार से वैल्यू एडिट करके यदि मार्केट के अंदर लेकर आएगा तो उसमें उसका मुनाफ़ा भी काफी अच्छा मिलेगा। हर्याना में प्राकरतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकार की तरफ से कई तरह की सुएधाएं दी जा रही हैं। जिसके चलते अब किसान पारमपरिक खेती को छोड़ आधुरिक खेती के प्रती जागरुप हो रही हैं। किसान समझ गए हैं कि आय को तो गुना करने के लिए सिर्फ पारमपरिक फसनों पर निर्भर नहीं रहा जा सकता। अच्छे मुनाफ़े के लिए नई तकनीक, नई तोर तरीकों और बागवानी फसनों की और गुरुप करना ही होगा। हर्याना सरकार की तमाम वफायदे मंद योशनाएं और जागरुपता कारेक्रमों से किसान न सिर्फ जागरुप हुए हैं बलकि अपना मुनाफ़ा भी बढ़ा रही हैं। बागवानी फसलों में नुकसान की संभावना कम करने के लिए आधने क तकनीके भी आ गई हैं जिसका किसान भरपूर उप्योग कर रही हैं। हर्याना सरकार की तमाम योजनाओं से किसानों की आई बढ़ रही हैं और किसानों का जीवन इस्तर अब काफी उपर उठ चुका है। ऐसे ना जाने कितने प्रिगती शील किसान हैं जो सरकारी योजनाओं की मदद से अपने जीवन का इस्तर बदल कर यानि आए बढ़ा कर काफी बहतरीन कर चुके हैं। ये किसान दूसरों के लिए प्रिगती शील किसानों की सूची में अपना नाम दर्ज करा रहे हैं।